श्री राधे राधे। भक्तों, संतों के प्रसाद की बड़ी महिमा होती है और यदि वो प्रसाद किसी विशेष उच्च कोटि के साधक के द्वारा प्राप्त हुआ हो तो और अधिक, अधिक महिमा उसकी हो जाती है। कई भक्त लोग बड़ी मेहनत करके केवल पैसा ही नहीं, अपने शारीरिक परिश्रम के द्वारा संत के लिए प्रसाद तैयार करते हैं। उस प्रसाद में बड़ी दिव्यता होती है, सात्विकता होती है और संत उसकी ग्रहण कर लें उसको, फिर उसके बाद किसी को देते हैं तो उनके दिए हुए प्रसाद में संत की कृपा तो रहती है और जिस भक्त ने मेहनत करके तैयार किया है उसकी भी भक्ति का प्रभाव उसमें होता है। कल आप श्रवण कर रहे थे कि श्यामा माता जी एक थी, उन्होंने अपने हाथ से बुन बुन करके महाराज एक पहले तो रुई मंगा करके धागा काटा था उन्होंने चरखे से, और फिर उस सूत को जिसको काटा था चरखे से, उसी के द्वारा चौड़ी किनारी की एक हरी रंग की सूत की जो साड़ी बनाई थी, पूरी साड़ी बुन कर बनाई थी और उनको मजीठे वाली श्यामा माता कहा जाता था। वो संतोष जी की ने उन्होंने बनाई और संतोष जी उनके भाव को देखकर उसको पहनी भी, दो दिन पहनी, फिर उसको अलमारी में रख दी बड़े आदर के साथ और सोचती थी कभी जरूरत होगी जब कोई भगवान का उत्सव होगा तब पहनूंगी। तो मैंने भी आपको बतलाया था कि प्रमिला नाम की एक भक्ता थी, वो आई और प्रणाम करके चरणों में बैठी जब संतोष जी के, तो उसकी भक्ति को समझ करके संतोष जी ने कहा कि मुझे बहुत प्राणों से भी प्रिय है एक वस्तु, आज मैं तुझको देना चाहती हूँ, तू पहने तो बता, मेरी साड़ी है वो। तो तो बहुत खुश हुए प्रमिला, और फिर उन्होंने वो साड़ी दिया, बहुत आदर के साथ बार बार सिर से लगा करके रखा। बड़ा ही प्यार भरा प्रसाद था वो।
संतोष बहन जी की जो प्रीति थी उसको समझती थी वो भक्ता प्रमिला, तो वो बहुत उत्कृष्ट साधक थी, इसलिए उन्होंने और अधिक आदर के साथ कि मुझे मेरी साधना का एक बल प्राप्त हुआ, माता का प्रसाद मिला, कृपा की वृष्टि हुई थी। और उसी साड़ी को वो प्रमिला जी ओढ़ कर बैठती थी भजन करने के लिए। बहुत दिन तक रखा वो भी उसको, लेकिन महाराज संभाल कर रखना भी तो कठिन काम होता है। जब उसको ओढ़ करके बैठती थी भजन करने के लिए तो लगता था कि कितना ज़्यादा सात्विकता में डूबी हुई भगवान के ध्यान में बिल्कुल स्थिर बैठी हुई है। और उनके एक परिचित को इसकी भनक मिल गई कि कैसे कैसे ये साड़ी तैयार हुई। श्यामा माता ने इसको बुनकर बनाया, संतोष जी ने इसको पहना है दो बार, और अब ये भक्ता प्रमिला को मिली है। तो महाराज उस परिचित का मन थोड़ा बेईमान हो गया और चुपके से वो साड़ी उठा ले गया और उसके दुस्साहस से प्रमिला जी स्तब्ध रह गई। लेकिन फिर भी वो जीवन भर उस पवित्र स्मृति को, प्रसाद की स्मृति को हमेशा सजो करके मन में रखती थी। ये लोग साधारण लोग नहीं थे जो संत के इतने प्रेमी थे, संत की कृपा इनको प्राप्त थी। इसी तरह से एक द्वारका सिंह जी थे, लाहौर से आए थे। वो वृंदावन पहुंचते ही प्रणाम करने के लिए दौड़े संतोष माता के चरणों में। लाहौर में संत नगर में रह रहे द्वारका सिंह जी वहाँ संकीर्तन सम्राट के रूप में प्रसिद्ध थे। बहुत सुंदर हरिनाम कीर्तन गाते थे। इनका मस्ती भरा कीर्तन दीवारों तक को गुंजायमान कर देता था। पूज्य बहन जी के प्रति इनकी अत्यधिक निष्ठा थी संतोष जी के लिए। वास्तव में इन सभी भक्तों के भावावेश को संयत और स्थिरता प्रदान करने की क्षमता संतोष जी के अंदर थी। नहीं तो कीर्तनावेश में द्वारका सिंह जी को अपने वस्त्र तक महाराज याद नहीं रहते, फाड़ डालते थे अपने कपड़े। ऐसा मत समझना कि कोई नाटक करते थे।
उनको विरह का उन्माद हो जाता था। कीर्तन के आवेश में द्वारका सिंह जी को विरह का उन्माद हो जाता था, तो उन्हें याद ही नहीं रहता था कि वो अपने कपड़े इस तरह फाड़ रहे हैं, और फाड़ डालते थे अपने कपड़े भी। अंतिम समय में जब द्वारका सिंह जी को पक्षाघात हो गया था, थोड़े दिन कष्ट पाए थे, तो अपने देहाध्यास की परीक्षा से लेते हुए अकेले ही डगमगाते कदमों से उस असमर्थ अवस्था में भी Santosh Bahin Ji के यहाँ पहुंच गए थे। कैसी सबल आश्रय थी संतोष जी। वहां पहुंचते ही उसी मस्ती भरे पदगान, कीर्तन ध्वनि इनके द्वारा वातावरण को गुंजायमान कर दिया। अब आप समझिए कि पक्षाघात हो गया था, फिर भी डगमगाते डगमगाते पहुंच गए। श्रद्धा इतनी ऊंची थी। उस बेसुधि में किसी भी रुग्णता विवशता का ध्यान ही उनको नहीं रहा। उनके परिजन जब ढूंढते ढूंढते वहां पहुंचे, क्योंकि घर वाले लोग सोचे कि अरे ये कहाँ चले गए, पक्षाघात का रोगी कहाँ चला जाएगा, लेकिन महाराज वो तो संतोष जी के यहाँ पहुंच गए थे। तो जब घर के लोग ढूंढते ढूंढते पहुंचे हैं तो संतोष जी, सरला जी, वो द्वारका सिंह जी तीनों को ही दिव्य संकीर्तन में साम्राज्य में डूबा हुआ घर के लोगों ने देखा। उनको तो पता भी नहीं था कि शरीर में इतना बड़ा कष्ट हुआ है। प्रभु के नाम संकीर्तन में मस्त थे। इसी तरह से Santosh Bahin Ji के यहाँ आने वाले लाहौर के जो लोग थे, लाहौर तो इसमें पाकिस्तान में है, तो जब ये लोग आए थे तब भारत था, वो विभाजन नहीं हुआ था देश का। तो उनमें से एक बड़े आदरणीय माने जाते थे, उनका नाम था सेवादास। वे आज़ाद हिंद फौज में कर्नल थे और जेल से सन्यासी वेश धारण करके पलायन कर गए थे और नाम धन से संपन्न सेवादास जी की नाम खुमारी नयनों से झलक करके बरबस ही गुरु नानक देव जी की याद दिला जाती थी। इनकी साधना स्थली हिमालय में धर्मशाला के पास योल में रही और बाद में वृंदावन आना जाना उनका ज़्यादा हो गया। वृंदावन आने से संतोष जी से मिलते थे, नाम चर्चा में बहुत ही सुखमय समय बीतता था।
ये माता संतोष जी के पास जब आते थे तो उनका बाजार का काम भी कर देते, सेवा करते, बड़ी श्रद्धा से करते थे। और इनकी श्रद्धा के ही कारण संतोष माता इनसे कार्य लेने में संकोच नहीं करती थी। भक्तों, ये बात हर आदमी समझ नहीं पाएगा। मैं देखता हूँ, जब मेरी कोई ऐसी ऊंची स्थिति नहीं है, लेकिन फिर भी मैं अपने से अनुमान लगा लेता हूँ कि मैं हर कार्य किसी से करवा नहीं सकता। मैं इसी तरह समझता हूँ कि इन लोगों के सामने भी होता होगा कि कोई कहेगा तब भी उनसे नहीं करवाते, संकोच रहता है कि इनसे कैसे सेवा लें। तो जिसकी बहुत भोली श्रद्धा होती है उसी से सेवा ली जा सकती है, अपनत्व बहुत हो। तो संतोष जी इनके अपनत्व की भावना देख करके इनसे सेवा लेती थी। और ये सेवादास जी महाराज लाहौर वाले बहुत भाव से लगे रहते थे, बड़ा सहयोग था इनका संतोष माता के जीवन में। भगवान की ऐसी कृपा होती है कि इन महान महान संतों भक्तों को भगवान मिला देते हैं और इनकी भक्ति की वृद्धि होती है, साथ साथ पूरा वातावरण भगवानमय प्रीतिमय हो जाता है। मैं आपको पहले उषा माता का चरित्र सुना चुका हूँ। वही माता सत्रह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ का मंगलमय दिवस था। पूज्य Santosh Bahin Ji के लाहौर से ही परिचित थी वो उषा माता। मैंने आपको सुनाया था कि अम्बाला में रहती थी, तो उनको पत्र के द्वारा पता चला था महाराज जी ये दिव्य विभूति ये भी थी और बहुत दैवी गुण थे इनके अंदर। तो अम्बाले के सनातन धर्म कन्या विद्यालय में अध्यापनरत थी। वहाँ की प्रधानाचार्य श्री उषा जी श्री धामवास की लालसा से गृह त्याग करके सदा के लिए वृंदावन आ गई थी। और ये जब समाचार मिला है संतोष जी को, तो इनके उल्लास का पारावार नहीं रहा कि अब संसार से पूर्ण वैराग्य हो चुका उनको। और सरला जी को बार बार पत्र पढ़कर सुना रही थी।
आनंद मग्ना ये दोनों उन विदुषी परम भक्ता के व्यक्तित्व को अपनी कल्पना में मूर्त रूप दे रही थी। गौर वर्णा, मध्यम कद, आकर्षक नयन, कंधे तक झूलते घुंघराले केश, पहचान के लिए संभवतः विमला जी ने इनका चित्र भी सुलभ करा दिया था, पर फिर भी कैसे पहचानेगी, उत्सुकता ही ऐसी थी। यमुना तट पर किस ओर जाएंगे? आहा, श्याम सुंदर की एक और सखी निजधाम आ रही है। ये इसी सोच में डूबी थी कि महाराज वो लाहौर वाले संत सेवादास जी महाराज आ गए। उषा जी की चर्चा करते ही पता चला कि उनसे पूर्व परिचित हैं। अंबाले में रह रहे इनके छोटे भाई योगेंद्र के घर के ठीक सामने ही रहती थी। ये तेजस्विनी भक्तिमती उषा जी और सेवादास जी का इनके यहाँ आना जाना भी था। बस अब क्या था, इन सब ने मिल करके योजना बनाई और बनारसी भाई को केसी घाट जाने वाले चौराहे पर खड़ा कर दिया। उषा जी तांगे से उतर करके यमुना पुलिन का रास्ता पूछ ही रही थी कि बनारसी भाई संत सेवादास जी का संदेश ले। महाराज उन्हें अनुनय विनय कर जबरदस्ती Santosh Bahin Ji के यहाँ ले आए और Santosh Bahin Ji यूं मग करके उषा जी से मिली मानो युग युग के प्रेमी हैं ये, जैसे जन्म जन्मांतरों की घनिष्ठता हो। हो सकता सही भी हो, क्योंकि पूर्व जन्म के ये प्रेमी संत भक्त लोग भगवान के प्रेम के कारण बड़े अपनेपन से मिलते हैं। इनका प्रेम कोई सांसारिक प्रेम नहीं होता, ये भगवान की भक्ति का प्रेम होता है। सरला जी का मौन मिलन और संत सेवादास जी का महाराज वात्सल्यपूर्ण आह्लाद, श्रीधाम के इस गोपीनाथ घेरे की ये भावमय मिलन संगोष्ठी, संध्या की सुरमिली सुषमा उषा जी के आगमन से और भावमयी हो गई। संत सेवी पूज्य बहन जी का आओ भगत का स्वभाव था ही, तो लगभग बारह वर्ष पहले वृंदावन आई अनुभवी बहन जी अर्थात संतोष जी उषा जी के लिए सुखद सुदृढ़ आश्रय बन गई, क्योंकि उषा जी को उस समय तक वृंदावन के विषय में ज़्यादा कुछ पता नहीं था और संतोष जी तो बारह वर्ष पहले से रह रही थी, इसलिए सब उनको मालूम था। तो संतोष जी के वैराग्य तितिक्षा नाम सेवा से।
प्रभावित होकर के उषा जी की इनके प्रति अगाध श्रद्धा और आदर सम्मान की भावना थी। संतोष जी इन्हें अकेले कहीं नहीं जाने देती थी। बड़े प्यार से इनको खिलाना पिलाना, बिहारी जी व अन्य मंदिरों के दर्शन कराना, सब स्थलियों से परिचित कराना, सभी उत्तरदायित्व संतोष माता ने ही निभाए। वस्तुतः उषा जी को वृंदावन आने पर यही सबसे पहले मिली थी ना संतोष जी। यमुना जी के दर्शन करने से पहले ही संतोष माता मिली थी और उषा जी सदैव उन्हें छोटी यमुना जी कहती थी। सच ही तो इनके दर्शन करने से मात्र से ही, दर्शन के करने से ही यमुना जी की तरह तन मन प्राण पावन हो जाता था। श्री कृष्ण भक्ति से वो तो प्रोत हो जाता था। और उस दिन उषा जी को जलपान करा करके सभी आकर के यमुना पुलिन पर बैठ गए। कैसी महान महाभागाओं की संगोष्ठी थी ये। ऐसा लगता था जैसे कलयुग में गोपियां आकर प्रकट हो गई हैं। पूर्व पुण्य कहें या जन्म से अपनी स्वरूप स्थिति, उषा जी श्री कृष्ण प्रिया के रूप से ही जन्म लेकर के आई थी। जन्म से ही स्वभावतः भक्ति स्वरूप ही उनमें देखने में आया। ये बालिका जैसे जैसे बड़ी होती गई, भक्ति महारानी की दिव्य किरणें इनमें प्रस्फुटित हुई और इनकी काव्य प्रतिभा जन्मजात थी। धीरे धीरे इस चंद्र प्रभा से आकर्षित तारिका मंडल एक विशाल रूप में एकत्रित हो गया और इनकी कृपा स्रोत से स्नात उच्च कोटि की कृष्ण प्रियाओं के रूप में परिणित हो गया और ब्रज रस में डूबता गया। भक्तों, आज भी उषा बहन जी की सहेलियां, सखियां, शिष्याएं वृंदावन धाम में हैं। जगह जगह रहती हैं लोग, समय समय पर मिलती रहती हैं। इनके प्रेमाग्रह को देख करके एक दिन मैं भी गया था इनके पास। वहाँ देखा मैंने बहुत सी बुजुर्ग बुजुर्ग माताएं भाव में डूबी हुई पद गायन कर रही थी और उन माताओं के पद गायन में बहुत अधिक प्रेम था। मुझे उसको श्रवण करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। वहाँ मुझे पता चला कि उषा बहन जी की ये सब सखियां हैं।
और उषा बहन जी जब आई थी वृंदावन में, तब संतोष बहन जी ने ही उनको सबसे पहले संभाला था, आश्रय दिया था और वही मार्गदर्शन करती थी, वही मंदिरों का दर्शन कराती थी। उषा जी के आने के पहले ही संतोष जी को स्वप्न में ये सब दिखलाई पड़ गया था और इसीलिए वो और ज़्यादा भगवान की इच्छा उसको मानती थी कि उनकी सेवा करना, संभाल करने। और ऐसा लगता था जैसे खूब पहचानती हूँ उनको। सदा प्रेम का समुद्र इनके मन में लहराता था उषा जी के अंदर। ऐसा कौन होगा जो एक बार उनको मिला हो और उनकी प्रीति का बंधन न लगा हो। इतना अधिक प्रेमी थी भगवान की ये। भगवान की प्रेमिका के स्वभाव के कारण इनको सबको अपने से भगवान की भक्ति में लगा करके जोड़ कर रखना था। और भक्तों, इन्हीं की एक सखी थी सुशीला जी। अब सुशीला जी के विषय में आगे मैं थोड़ा फिर सुनाऊंगा आपको, अभी केवल उनका हल्का सा परिचय आपको दे रहा हूँ। ये अध्यात्म अभिरुचि संपन्ना थी सुशीला जी और ये सत्रह वर्ष की आयु में उषा जी से अम्बाले में मिली थी। अपने भावावेश में श्याम सुंदर की बंसी ध्वनि में अपना नाम सुन करके अवश होकर के वृंदावन चली आई थी। इनको श्याम सुंदर की बंसी ध्वनि में सुशीला जी को अपना नाम सुनाई पड़ा था। वापस लौटने पर उषा बहन जी ने अपने सेव्य ठाकुर जी की ओर इंगित करके कहा था, क्यों इनमें वे नहीं दिखे तुझको? अरे वही तो हैं ये। उषा जी के ऐसे कहते उन्हें श्री विग्रह में ठाकुर जी की प्रत्यक्ष झलक दिखलाई पड़ी और उसके बाद इन ठाकुर जी के प्रति तो इनकी अनन्य निष्ठा हो गई। संत उषा जी के प्रति भी अत्यधिक श्रद्धा एवं समर्पण भाव भरा रहता था। उस रस साम्राज्य की सुखद चर्चाओं की साथी, उन अनुभूतियों की प्रज्ञाता सुशीला बहन जी वास्तव में उषा जी की अभिन्न प्राण है। उस समय तो जैसे दो शरीर एक प्राण हो, ऐसे रहती थी। सुशीला बहन जी का उषा जी के प्रति अनूठा समर्पण का भाव था। मितभाषी, संकोची, दिन रात मौन सेवा में डूबी सुशीला बहन जी पर जब कभी उषा जी के जाने के बाद परिकर की सार संभाल का कार्य आ पड़ता था तो उस उत्तरदायित्व को बहुत कुशलता से निभाती थी वो।
उषा जी के अनुरूप ही ठाकुर सेवा, वैसे ही पाठ सत्संग की व्यवस्था और सभी उत्सवों का सुचारू रूप से आयोजन इनकी अद्वितीय सामर्थ्य की झलक को दिखलाता था। संतोष बहन जी भी इन्हें उषा जी की स्वरूपिणी ही कहा करती थी, सुशीला जी को। उषा जी लगभग छह महीने वृंदावन रहकर कुछ दिनों के लिए अम्बाला गई थी और फिर जब लौटी तो पूज्य बहन जी को और असुविधा न होने पाए इसका ध्यान और सावधानी से किया, जिससे बार बार जाए नहीं। वे रहने की कहीं और व्यवस्था कर लेने की सोच रही थी, पर जैसे ही उषा जी बिहारी जी के दर्शन के लिए द्वार पर पहुंची तो सामने पूज्य मनोहर दास बाबा मिल गए। परस्पर अभिवादन के बाद पूछा, कहाँ रहोगे? तो कुछ निश्चित उत्तर नहीं दे पाए। तो महाराज मनोहर दास बाबा ने उषा जी के कंधे पर लटका उनका छोटा सा झोला अपने हाथ में लिया और उन्हें बिहारी जी के दर्शन के लिए भेज दिया। बाहर आते ही बाबा उन्हें ठाकुर घनश्याम जी की कुटिया में ले गए। घनश्याम जी का चरित्र आप सुन चुके हैं भक्तों, चालीस भाग में। तो जब घनश्याम जी की कुटिया में ले गए तो वहाँ महाराज जी बालकृष्ण दास जी और संतोष माता भी बैठी थी। इस प्रकार उषा जी के रहने की व्यवस्था इस बार संतोष बहन जी के यहाँ ही हो गई और संतोष बहन जी के जीवन का साधन पक्ष बहुत ही गोपनीय रहा। उनके साथ रहने का सौभाग्य बहुत कम लोगों को मिला। सरला जी प्रज्ञाचक्षु होने की वजह से जान ही नहीं पाती थी। उषा जी बहुत ही भाग्यशाली व्यक्तियों में थी। दिन भर तो उनका सामीप्य मिलता, रात की नीरवता में संतोष माता की ठाकुर जी के प्रति आकुलता व्याकुलता की साक्षी भी रहती। रात दस बजे के बाद सभी मौन हो जाते थे। सरला जी, उषा जी और संतोष जी कोई भी बात नहीं करती थी। पूरी रात तीनों ही जागती रहती थी। और संतोष माता की कुर्ते की जेब में उनकी जप माला निरंतर गतिमान रहती थी। बात यह है कि माला कोई देखे नहीं, इसलिए हाथ को कुर्ते की जेब में रखती थी और जेब में ही माला घूमती रहती थी। भक्ति करने में भक्तों दिखावा न हो तो बहुत अच्छा रहता है, इसलिए जेब के अंदर मालाएं घुमाती थी।
और संतोष माता के सुदुर्लभ संग में भीगी उषा जी कुछ महीनों बाद जब अम्बाले फिर एक बार गई, पर श्रीधाम के आकर्षण ने उषा जी को अम्बाला में रुकने ही नहीं दिया। इस बार वे अपने सेव्य ठाकुर जी को साथ लेकर बहुत जल्दी वृंदावन आ गए। और भक्तों, इतना प्रेम था इन बहनों में, ये सब गोपियां थी भक्तों। और उषा जी के सेव्य ठाकुर और सखा जी द्वारा प्रदत्त लीलाएं हैं जो इन गोपी स्वरूप प्रेमिल हृदयों में परस्पर सुदृढ़ता से जोड़े हुए थे। संतोष जी इन ठाकुर जी के प्रति इतनी प्रगाढ़ आत्मीयता और अंतरंग निष्ठा थी इनकी, संतोष जी की, कि अक्सर उषा जी के साथ साथ वे ही अनुभूतियां संतोष जी को भी हो जाती थी। परस्पर एक दूसरे के प्रति इनका आदर भाव देखने योग्य था। उषा जी संतोष माता के हर आदेश को ब्रह्म वाक्य मान करके प्राणपण से पूरा करने में जुट जाती थी। संतोष माता जो भी कोई बात अपने मुंह से निकालती थी, उषा जी उसको बहुत आदर से सुनकर बिल्कुल वही कार्य करते थे। इधर उषा जी को अपने ठाकुर जी की प्रीति भरी लाड़मयी प्राण पगी सेवा करते देखकर संतोष जी भी मुग्ध हो जाती थी। और उन्हीं की सखी थी सुशीला जी। कृष्ण प्रीति से भरी रहती थी ये सखियां। आप समझिए इन महान भक्तिमती माताओं के बीच में कितना कृष्ण के प्रेम का, राधा रानी के प्रेम का आनंद बरसता होगा, उसको समझना भी मुश्किल है। और भी बहुत सी भक्ताएं और संत लोग इनसे जुड़े हुए थे। उस चर्चा को आगे मैं फिर सुनाऊंगा। आज माता को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।